ठीक है, अब देखिए आगे पढ़ना है कि द्विघात समीकरण के प्रकार यानी टाइप्स ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशन, यानी द्विघात समीकरण कितने प्रकार के होता है। तो देखिए पहला है शुद्ध द्विघात समीकरण, जिसे इंग्लिश में प्योर क्वाड्रेटिक इक्वेशन कहते हैं, और दूसरा होता है मिश्रित द्विघात समीकरण, जिसको एडफेक्टेड क्वाड्रेटिक इक्वेशन कहते हैं। ठीक है, यानी द्विघात समीकरण दो प्रकार के होता है, पहला होता है शुद्ध द्विघात समीकरण और दूसरा होता है मिश्रित द्विघात समीकरण। सबसे पहले हम बात करेंगे इसका कि शुद्ध द्विघात समीकरण क्या होता है। ठीक है, देखिए पहला शुद्ध द्विघात समीकरण, इसका परिभाषा है कि जिस द्विघात समीकरण में चर x का एक घात वाला पद नहीं हो उसे शुद्ध द्विघात समीकरण कहते हैं। जिस द्विघात समीकरण में चर x का जो एक घात वाला पद होता है वो नहीं होना चाहिए, उसे शुद्ध द्विघात समीकरण कहते हैं। एग्जाम्पल दे करके हम आपको समझाते हैं कि शुद्ध द्विघात समीकरण क्या होता है। ठीक है, देखिए सबसे पहले द्विघात जो समीकरण का व्यापक रूप होता है से लिखिए, तो a x square plus b x plus c बराबर जीरो, ये होता है मानक रूप द्विघात समीकरण का। शुद्ध द्विघात समीकरण के परिभाषा में कह रहा है कि जिस द्विघात समीकरण में चर x का एक घात वाला जो पद है ये जो है नहीं होना चाहिए, वही जो है शुद्ध द्विघात समीकरण कहलाता है। पहले इसके रूप में एक हम समीकरण को लिखते हैं। देखिए three x square plus two x plus पाँच बराबर जीरो, ये एक द्विघात समीकरण है। अब देखिए हम पढ़ रहे हैं क्या शुद्ध द्विघात समीकरण क्या होता है, तो परिभाषा कर रहा है कि जिस द्विघात समीकरण में चर x का एक घात वाला पद, देखिए ये दो घात वाला पद है, चर x का ये दो घात वाला पद है और ये जो है एक घात वाला पद है, ये नहीं हो तो उसे शुद्ध द्विघात समीकरण कहते हैं। तो चलिए इसको हम हटा देते हैं, तो बाकी क्या बचेगा, थ्री एक्स स्क्वायर प्लस पाँच बराबर जीरो। देखिए चर एक्स का एक वाला घात इसमें है नहीं है, तो इस समीकरण को क्या कहेंगे, शुद्ध द्विघात समीकरण कहेंगे। फिर एग्जाम्पल एगो लेते हैं, देखिए टू वाई स्क्वायर प्लस पाँच बराबर जीरो, ये क्या है, शुद्ध द्विघात समीकरण है, क्योंकि इस समीकरण में चर y का एक घात वाला पद जो है इसमें नहीं है। ठीक है, तो क्या है, शुद्ध द्विघात समीकरण है। देखिए फोर एक्स स्क्वायर माइनस सोलह बराबर जीरो, ये भी जो है शुद्ध द्विघात समीकरण है। क्यों, क्योंकि इसमें जो है चर x का जो एक घात वाला पद है वो इसमें नहीं है। चलिए हम कुछ आपको एग्जाम्पल देते हैं, आप बताइए कुछ शुद्ध द्विघात समीकरण है कि नहीं है। चलिए एग्जाम्पल हम दिए two x square plus three y plus पाँच बराबर जीरो, क्या यह एक शुद्ध द्विघात समीकरण है?
नहीं है। क्यों? क्योंकि इसमें चर y का एक घात वाला पद जो है शामिल है, यानी इसमें है, तो शुद्ध Dighat samikaran नहीं कहलाएगा। इसको जो है शुद्ध Dighat samikaran में बदलिए तो देखिए टू एक्स स्क्वायर इसको हटा देंगे, बाकी बचेगा पाँच बराबर जीरो, तो क्या हो गया, शुद्ध Dighat samikaran हो गया। एक्स स्क्वायर माइनस पच्चीस बराबर जीरो, ये क्या है, तो शुद्ध Dighat samikaran है। क्यों? क्योंकि इसमें एक्स चर का एक घात वाला पद जो है इसमें नहीं है। तो यही होता है शुद्ध Dighat samikaran. इस समीकरण का कहेगा कि मूल ज्ञात करें, तो कौन सा समीकरण है, शुद्ध Dighat samikaran है। तो शुद्ध Dighat samikaran का मूल जो है दो विधि से निकाला जाता है। पहला होता है वर्गमूल विधि और दूसरा जो होता है गुणनखंड विधि। गुणनखंड विधि यानी कि आप वर्गमूल विधि से भी शुद्ध Dighat samikaran का मूल निकाल सकते हैं और गुणनखंड विधि से भी इसका मूल जो है निकाल सकते हैं। ठीक है, तो चलिए दोनों विधि से निकाल के हम आपको बताते हैं। अगर शुद्ध Dighat samikaran दिया हुआ हो तो देखिए क्या है, एक्स स्क्वायर माइनस पच्चीस बराबर जीरो, कहेगा कि इसका मूल्य जो है ज्ञात करें, तो वर्गमूल विधि से बनाना है। तो देखिए क्या होगा, एक्स स्क्वायर ये माइनस पच्चीस है तो इसको इधर भेज दीजिए तो प्लस में हो जाएगा पच्चीस, तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा, पच्चीस का अंडर रूट प्लस माइनस, जब स्क्वायर हटता है तो इधर वर्गमूल हो जाता है और प्लस माइनस में होता है, तो एक्स का मान आएगा, देखिए पच्चीस का वर्गमूल पाँच हो गया, प्लस माइनस हो गया, यानी एक्स का दो मान आया, एक पाँच आया, एक माइनस पाँच आया, यानी जो Dighat samikaran देख रहे हैं इसका दो मूल है, एक पाँच है और दूसरा माइनस पाँच है। ठीक है, तो कितना आसान है किसी Dighat samikaran का मूल निकालना, कितना आसान है, तुरंत निकल गया, ये वर्गमूल विधि से निकाले। अब देखिए गुणनखंड विधि से, गुणनखंड विधि से शुद्ध Dighat samikaran का मूल कैसे ज्ञात किया जाता है से देखिए, एक्स स्क्वायर माइनस पच्चीस बराबर जीरो, ये शुद्ध Dighat samikaran दिया हुआ है, इसको गुणनखंड के द्वारा जो है हम मूल ज्ञात करेंगे। देखिए एक्स स्क्वायर है तो इसको हम लिखेंगे एक्स का होल स्क्वायर, एक्स का स्क्वायर करेंगे तो इतना ही होगा, माइनस पच्चीस है तो पच्चीस को हम लिख सकते हैं पाँच का स्क्वायर, पाँच का स्क्वायर करिएगा तो पच्चीस हो जाएगा, तो इतना लिखे चाहे इतना लिखे, दोनों तो एक ही चीज़ है, इतना बराबर जीरो। अब देखिए इसको हम मान लेते हैं ए, तो ए का स्क्वायर है ये माइनस पाँच को मान लेते हैं बी, तो बी का स्क्वायर है, तो A square minus B square बराबर एक फार्मूला होता है A plus B into A minus B, इसका फार्मूला होता है इतना। अब चलिए यहाँ मान रखेंगे, तो ए हम माने हैं एक्स को और बी माने हैं पाँच को, तो ए प्लस बी यानी कि एक्स प्लस पाँच इंटू ए माइनस बी, तो ए माने हैं एक्स को और बी माने हैं माइनस पाँच को, तो ये हो गया।
इतना बराबर जीरो। तो देखिए इसको हम लिख सकते हैं x प्लस पाँच बराबर जीरो और एक इधर लिखिए x माइनस पाँच बराबर जीरो। तो x बराबर माइनस पाँच और x बराबर पाँच, ठीक है। तो इसमें भी x का दो मान आया, एक माइनस पाँच आया और एक पाँच आया। तो माइनस पाँच और पाँच जो है इस Dighat samikaran के दो मूल कहलाएगा, ठीक है। तो देखिए वर्गमूल विधि से भी निकाले तो इतना ही आया और गुणनखंड विधि से निकाले तो इतना ही आया। तो वर्गमूल विधि से बनाइए चाहे गुणनखंड विधि से बनाइए, किसी भी समीकरण का द्विघात समीकरण का मूल एक ही आएगा, ठीक है। तो ये था वर्गमूल विधि से और ये था गुणनखंड विधि से। आपको जैसे अच्छा लगे आप बना सकते हैं।